मंगेतर को सबक सिखाने के लिए पालतु कुट्टे के साथ किया ये काम लोग सुना रहे हैं खरी खोटी अक्सर देखा जाता है शादी से पहले लड़का और लड़की कई प्रकार के सपने से जाते हैं सगाई और शादी के बीच बहुत शांदार वक्त होता है क्योंकि इस दौरान कपल एक दूसरे को कई प्रकार के गिफ्ट और सर्प्राइज देते हैं क्वालिटी टाइम खूब इंजॉय करते हैं अक्सर ये भी देखा जाता है कि शादी से पहले लड़का और लड़की कई तरह से एक दूसरे को यादगार बनाने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ना चाते लेकिन कई बार दुरभाग से शादी से पहले ये परफेक्ट कपल बनने से पहले तूट भी जाता है अलग हो जाता है और शादी तूटने का गम वही समझ सकता है जिसकी शादे आन मौके पर तूटी हो अर्जंटीना की रहने वाली एक यूवती के साथ ही ऐसा कुछ हुआ शांदर होटल में रखा गया था शादी का प्रोग्राम लेकिन शादी से ठीक एक दिन पहले ही यूवक का अपनी मंगेतर के साथ ब्रेक अप हो गया और शादी से उन्होंने इंकार कर दिया आपको जानकर हैरानी होगी कि अर्जंटीना की समहिला ने हमत नहीं हारी अपने दोके बाद मंगेतर को सबक सिखाने के लिए प्लान बनाया ऐसे में यूवती ने फैसला किया कि शादी होगी तो आज दूला कोई भी हो उसी से इसके बाद यूवती ने अपने पालतू कुत्ते से शादी करने की ठानी साथी में पार्टी के लिए उसने एक होटल को हायर किया और शादी का अंजाम दिया घरवालों दोस्तों को अंदाजा भी नहीं था कि वो लड़की अपने पालतू कुत्ते को ही जीवन साथी बना लेगी इसके बाद यूवती ने यूवती को भख सोजाया समारा उससे शादी की और शादी के फोटोज भी शेर किये दोस्तों रिष्टेदारों को भी बिलाया लेकिन इस शादी की खूब चर्चा हो रही है वही कुछ लोग इस शादी के लिए यूवती की तारीफ भी कर रहे हैं वही कुछ लोग इसकी आलोचना भी कर रहे हैं आप इस पर क्या कहना चाहते हैं कॉमेंट में जरूर बताएं